दोस्तो रासन कार्ड धारकों के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी निकल कर आ रहा है इस सरकारी लाब चैनल पे आपको बता दे कि अब मोवाइल नमर से जो है रासन मिलेगा जी हाँ ये बहुत बड़ा अफडेट सरकार की तरफ से जारी किया जा रहा है जिसके मदद से मोवाइल नमर से ही रासन कार्ड आप प्राप्त कर सकते है इसका में उद्दे से क्या है कि मोवाइल नमर से रासन कार्ड प्राप्त करने का मैं आपको बता दूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग है जिनका फिंगर काम नहीं करता है बहुत सारे ऐसे लोग है जिनका finger काम नहीं करता है कुछ लोग बुजूर्ग आदमी है जो 50-60 साल के उमर के रहने वाले उनका finger जो है घिसने की वज़े से काम नहीं करता है तो उनको रासन कार्ड नहीं मिलता है कि आपने रासन कार्ड प्राफ्ट कर लिया है तो आसानी से अब बताते हैं इसका में उद्दे से क्या है देखे एक वाइसी जो सरकार आपका एक वाइसी करा रही है एक वाइसी का में उद्दे से आप ध्यान दी होंगे कि जब EKYC कराने के लिए जाते हैं फिंगर लगाने के लिए तो आप से एक मोबाइल नमबर मांगा जाता है गारजीयन का तो ओ मोबाइल नमबर के माध्यम से ही मोबाइल नमबर उसमें जोड़ा जाता है केवाईसी होता है अब मोबाइल नमबर आपका रासन कार्ट से जुड़ गया तो अब आपको सरकार ने यह सुबिधा जारी करने जा रही है कि मोबाइल नमबर से ही आप रासन ले सकते हैं आसाने से आपके नमबर पे एक OTP जाएगा आप भी संतुष्ठ हो जाएंगे और इ लागो करेगे यानि मोबाइल नमर से अब आपको रासन कार्ट आसानी से मिल जाएगा फिंगर लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि डिजिटल इंडिया होने जा रहा है अब आपको बता दे कि EKYC कराना आपके लिए बहुत जरूरी है अब बहुत सारे केस मे अगर आप EKYC नहीं कराते हैं तो आपका रासन कार्ट से नाम डिलेट हो जा रहा है तो आप इस कंडिशन से बचे अभी आपने EKYC नहीं करा ले वह अना रासन कार्ट से नाम आपका कड जाएगा मैं उद्दे सर्कार के है कि बहुत सारे लोग मृतक हो चुके हैं मर चुक कैसा लगा कमेंट करिएगा कहां से आप वीडियो देख रहें यह भी बताइगा अभी तक आपने कर आया या नहीं कराया यशा भी बताइगा इस चैनल पर आपको ऐसी वीडियो मिलता रहा है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा लोगों में सेर वीडियो को करिएगा ताकि उन क को भी नई सूचना अच्छी अच्छी मिलती रहे और हमारे लिंक डिस्क्रिप्सिंस में वाट्सिप चैनल को फिर फॉलो कर लिजेगा उस पर अपडेट मिलता है थैंक यू